यो वस्ट अप गाईज क्या हल चाल आचुके हैं एक और नी वीडियो के सब वाफेस एंड इस वाली वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं अपने आर पीम 6 रॉयल पास की एंड डेट के बारे में जो अपना मंद 6 का रॉयल पास चला है तो यह कब खतम होगा एंड साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे सबसे इंपोर्टेंट चीज के बारे में वो अपनी रैंक पुस्ट की टाइमिंग अभी कब तक आप इसमें रैंक पुस्ट कर सकते हो और अभी आप कौन से टीयर पे हो नीचे कमेंट करके जरूर से बता देना है तो चली चलते हैं अपन सबसे पहले तो आपको जाना है रॉयल पास वाले पे ठीक है तो यहां पर आपको नीचे की साइज जहां पर इलाइट पास लिखा हुआ था ठीक है इसी के नीचे आपको थोड़ा साइड में नीचे आप देख सकते हैं 2021 बारा बीस एंड इसके आगे लिखवा है 2022 सत्रा यूटी सी पिलस तो भाई जब भी यूटी सी पिलस लिखा हुआ था तो इसका मतलब होता है कि आपका जो टाइम है थोड़ा इधर उदर हो सकता है ठीक है तो सत्रा की बजाए आप आठारा ही रखो ठीक है तो अपना जो आठारा को सुबहा साड़ेशाट बजए एंड हो जाएगा एंड 19 को हमें नया सेजन देखने के लिए मिलेगा जो की होगा आर पीम सेबन जो अपना मन्थ 6 का रोयल पास पू कتم हो जाएगा 18 जनवरी 2022 को अपना मन्स इबन का रोयल पास है वह में देखने के लिए मिलेगा 19 जनवरी 2022 को ठीक है तो चलिए अब बात कर लेते हैं अपने रेंग पुस की टाइमिंग के बारे में अभी C1 S3 में आप रेंग कब तक पुस कर सकते हो क्योंकि ये चीज बहुत जरूरी है और बहुत से लोगों को नहीं पता होगा तो ये बीड़ो सिर्फ ओनी के लिए ठीक है तो आपको सबसे पहले तो किलिक करना है C1 S3 सीजन पर तो इस पे आप जैसे ही किलिक करोगे तो उपर की साइड लिखा हुआ है साइकल वन सीजन थिरी और नीचे के साइड इसकी टाइमिंग भी लिखी हुए दोहचार एकिस ग्यारा उन्निस और आगे लिखवा है दोहचार बाइस एक सत्रा यूटी सी प्लेट तो भाई सेम चीज इसमें भी ये अपना जो सीबन S3 की जो सीजन है बो भी खतम होने बाली है सत्रा जन्वरी दोहचार बाइस को तो सत्रा जन्वरी दोहचार आप इसमें रिंग पुस कर सकते हो आराम से और अभी आप कौन से टियर पे हो तो ये नीचे कमेंट करके जरू से बता देना सो या गाईस आज की वीडियो में इतना ही मिलते है नेच्ट वीडियो में और भाई वीडियो कर पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ सेर भी कर देना फिलाल तो मिलते हैं हम लोग नेच्ट वीडियो में तब तक के लिए पाई बाई एंड सी यू